Welcome in learn in H G West I learn in H G West I YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम सीखेंगे कि अपने Gmail Account में फ़ोन नंबर कैसे चेंज कर सकते हैं और कैसे इसमें रिकवरी फ़ोन नंबर ऐड कर सकते हैं। तो अगर आप सीखना चाहते हैं तो फिर ये वीडियो देखते रहिए। उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपने learn in H G G YouTube channel अभी तक Subscribe नहीं किया है तो बिना समय गवाए इसको तुरंत Subscribe कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे रोज़ मैं टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस डालते रहता हूँ जो आपको बहुत ही काम का होता है। तो बिना समय गवाए इसको तुरंत Subscribe कर लीजिए। तो चलिए सीखते हैं कि कैसे रिकवरी फ़ोन नंबर अपने Gmail Account में डाल सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले Gmail Account लॉगिन हो जाइए, उसके बाद यहाँ पे क्लिक कीजिए और उसके बाद जाइए यहाँ पे माई अकाउंट में। माई अकाउंट में क्लिक करने के बाद देखिए आप यहाँ पे आ जाएंगे my account dot Google dot com, आप ये टाइप करते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ नीचे जाइए तो यहाँ पे आपको मिलेगा योर पर्सनल इन्फो, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे सारी डिटेल दिया हुआ है। यहाँ पे देखिए फ़ोन नंबर, यहाँ पे क्लिक कीजिए और फ़ोन नंबर जो है यहाँ पे आप अपना ऐड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए फ़ोन नंबर दिया हुआ है, यहाँ पे ये जो फ़ोन नंबर ये वेरीफाई भी नहीं है, तो यहाँ पे एडिट बटन पे क्लिक करके आप जो है फ़ोन नंबर यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। फ़ोन नंबर यहाँ पे ऐड करने से क्या फ़ायदा होगा कि कभी अगर आपके Gmail Account को किसी ने हैक करने की कोशिश किया या किसी कारण आप उसको रिकवर करना चाहते हैं Gmail Account को, तो उसमें आपको बहुत मदद मिलेगी। तो चलिए यहाँ पे फ़ोन नंबर हम टाइप कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले पासवर्ड पूछा जा रहा है आपसे, तो पासवर्ड एक बार टाइप कर दीजिए, उसके बाद साइन इन कर दीजिए पासवर्ड टाइप करके। उसके बाद यहाँ पे क्लिक कीजिए एडिट पे। उसके बाद देखिए यहाँ पे आ गया, आप इसमें रिमूव करना चाहते हैं नंबर या अपडेट करना चाहते हैं नंबर या चेंज करना चाहते हैं। मैं जो है अपडेट करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, अपना मोबाइल नंबर टाइप करूँगा यहाँ पे, ठीक है। मोबाइल नंबर टाइप करने के बाद क्या करना है, आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद गेट अ कोड, एक आपको कोड दिया जाएगा, कंफर्मेशन कोड, वो कोड जो है यहाँ पे टाइप करना होगा जो कि गूगल की टीम के तरफ से आपको मिलेगा। तो चलिए यहाँ पे क्लिक कर देते हैं गेट कोड। उसके बाद देखिए एंटर कोड, यहाँ पे एक कोड आएगा आपके मोबाइल में, वो कोड क्या करना है आपको यहाँ पे जो है टाइप करना है। जब वो कोड आप यहाँ पे टाइप कर देंगे उसके बाद यहाँ वेरीफाई पे आपको क्लिक कर देना है, तो ये जो है नंबर आपका वेरीफाई हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे टाइप कर देते हैं कोड। कोड टाइप करने के बाद देखिए यहाँ पे वेरीफाई बटन पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे कुछ आपको जो है मैसेज दिया जा रहा है, ठीक है, ये पढ़ लीजिए, उसके बाद कंटिन्यू कर सकते हैं। यहाँ पे ये कहा जा रहा है आपको help people who have your phone number find and connect with you by Google service like Hangout and ID by Google. अगर आप इस पर क्लिक कर देते हैं तो आपको जो है इन सर्विस पे जो है आपके फ्रेंड आसानी से खोज पाएंगे। तो मैं अभी फ़िलहाल नहीं कर रहा हूँ, अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं। उसके बाद है Use this number to alert me of suspicion account activity, यानी कि कोई जब आपके अकाउंट को हैक करने की कोशिश करे तो आपको जो है इस मोबाइल नंबर पे गूगल जो है मैसेज भेज देगा। तो आप जान सकते हैं कि कोई जो है आपके अकाउंट को अट्रैक्ट करने के या ट्रैक करने की कोशिश कर रहा है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे चेक रहने दूंगा। अगर आप हटाना चाहते हैं तो यहाँ से चेक हटा सकते हैं, लेकिन मैं चाहूँगा कि जब भी कोई मेरा ईमेल का अटैक करे या उसमें कुछ भी एक्टिविटी करने की कोशिश करे या हैक करने की, तो मुझे जो है उसकी इन्फॉर्मेशन मिल जानी चाहिए। तो यहाँ पे टिक में रहने दूंगा। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू कर दीजिए। ठीक है, उसके बाद देखिए phone number updated, phone number जो है आपका अपडेट हो चुका है। ठीक है, तो इस तरह से अपना जो है रिकवरी फ़ोन नंबर गूगल में जीमेल आईडी में ऐड कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, Subscribe और हमारे चैनल को बिना समय के बाद Subscribe कर लीजिए और देखते रहिए टेक्नोलॉजी से रिलेटेड सभी तरह के नॉलेज यहाँ पे।